नमस्कार, स्वागत है आपका स्मार्ट नौकरी चैनल में। जी हां, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद से ही मुख्यमंत्री को लेकर नया हंगामा शुरू हो चुका है। जी हां, आपने सही सुना, जैसे कि आप सभी को पता है nitish kumar की पार्टी जो है इस बार इलेक्शंस में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई, लेकिन उसके बावजूद बीजेपी ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करते हुए एनडीए की सरकार की वापसी करवाई। यानी कहीं ना कहीं nitish kumar के खिलाफ बिहार की जनता है, लेकिन बीजेपी के साथ बिहार की जनता ने अपना साथ निभाया। इसी वजह से बिहार में बीजेपी के अंदर ही जो है अब फूट पड़ने लगना शुरू हो चुकी है। जी आपने सही सुना, बीजेपी के बड़े कद्दावर नेता सबका ये मानना है कि बीजेपी जब बड़ी पार्टी बनकर उभरी है तो फिर एनडीए में आखिरकार nitish kumar को मुख्यमंत्री का पद क्यों सौंपा जाए। ऑलरेडी nitish kumar पंद्रह साल से मुख्यमंत्री का पद का जो है पदभार संभाल रहे हैं, लेकिन इस साल बीजेपी एक बहुत बड़ी पार्टी बनकर जो है बिहार में उभरी है, जिसकी वजह से बिहार के बड़े बड़े नेता जो बीजेपी से ताल्लुक रखते हैं उनका मानना है कि nitish kumar अब प्रधान जो है मुख्यमंत्री बनने के रेस में नहीं है। लेकिन इसी के अपोजिट जहां महागठबंधन की हार हुई, जो कि एग्जिट पोल में जो नतीजे दिखाए जा रहे थे कि महागठबंधन की सरकार एक तरफा मुकाबले में जीत दर्ज करेगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। लेकिन अब जो कवायद लगाए जा रहे हैं कि एक बार फिर से tejswi yadav मुख्यमंत्री की रेस में आ चुके हैं। जी हां, बीजेपी में जैसे ही फूट पड़ना शुरू हुई एनडीए के अंदर कि nitish kumar को मुख्यमंत्री नहीं बनाना चाहिए, और बीजेपी के ही बयान में कहा जा रहा है कि nitish kumar का ही चेहरा जो है बीजेपी का भी रहेगा एनडीए सरकार में। तो इसी बीच के जो है विवाद की वजह से बीजेपी में जो बिहार की बीजेपी उसमें काफ़ी ज़्यादा फूट पड़ती हुई नजर आई, और इसी को लेकर हम यानी कि jitan ram manjhi की जो पार्टी है उनको और upendra singh kushaha की पार्टी, इनको लेकर जो है काफ़ी अटकलें लगाई जा रही है कि एक बार फिर से ये महागठबंधन की ओर अपना रुख कर सकते हैं, क्योंकि tejswi yadav के पास जो अपॉर्चुनिटी है इस समय बहुत ही ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटी में है और tejswi yadav अभी भी मुख्यमंत्री की रेस में आगे बढ़ चुके हैं। बात करें tejswi yadav के द्वारा जो है महागठबंधन की ओर से ये अपील की गई है कि jitan ram manjhi, उपेंद्र कुशवाहा वापस से महागठबंधन के साथ शामिल हो जाइए और उन्हें deputy cm तक का पद मिल सकता है। यानी कि यहाँ पर मुख्यमंत्री jitan ram manjhi को भी बनाया जा सकता है या फिर उन्हें deputy cm का पद दिया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं महागठबंधन अपने आपको पूरी तरह से बिहार की सत्ता में वापसी की कयास लगाए जा रहे हैं और ऐसी एक मीटिंग जो है अभी बहुत ही जल्द tejswi yadav के यानी कि घर पर हुई और जिसमें ये फैसला लिया गया कि किसी भी प्रकार महागठबंधन के अंदर जो बाकी छोटे-छोटे दलें हैं उन्हें शामिल किया जाए। उसी दिन ओवैसी की पार्टी को भी जो है महागठबंधन के अंदर लिया जा रहा है ताकि जो बहुमत का आंकड़ा है उसे हासिल कर लिया जा सके। दूसरी तरफ nitish kumar ने साफ-साफ बयान दिया है कि बीजेपी को है ये निर्णय लेना है कि बिहार में एनडीए का चेहरा कौन होगा। उन्होंने साफ-साफ इस बात को जो है अंदेशा दे दिया है कि उन्हें भी पता है कि उनकी पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है, इसलिए वो हकदार नहीं है मुख्यमंत्री बनने के। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कई भाषणों में जो है साफ साफ कहा कि बिहार में एनडीए का चेहरा जो रहेगा वो nitish kumar जी के नेतृत्व में ही रहेगा, यानी और कोई मुख्यमंत्री की रेस में नहीं आ सकता। लेकिन कार्यकर्ता सर्वोपरि होते हैं, यानी कि किसी भी पार्टी की जीत हार उनके कार्यकर्ता निश्चित करते हैं और अगर कार्यकर्ता ही सड़कों पर उतर आए हों तो इस बात पे जो है आवास लगाए जा सकते हैं कि हो सकता है इस बार बिहार में मुख्यमंत्री nitish kumar नहीं बन सकते। तो दूसरी तरफ महागठबंधन ने वोटरों को यानी कि गिनती को लेकर जो है फिर से एक बार अपील जो है दायर की है, जिसके अंतर्गत अब चुनाव आयोग को यह फैसला लेना है क्या जिन सीटों पर जहां मार्जिन हजार से नीचे है, यानी कि जहां पे हार जो है एक हजार वोट से नीचे है, वहां पर वोटों की गिनती दोबारा शुरू करवाई जा सकती है। कई ऐसी सीटें हैं जहां पे पचास और सौ से मार्जिन से भी लोग जो है महागठबंधन के उम्मीदवार हारे हैं, तो इन तमाम सीटों पर एक बार फिर से जो है वोटों की गिनती करवाई जा सकती है, क्योंकि चुनाव आयोग अभी इसके ऊपर फैसला लेना बाकी है। तो दूसरी तरफ महागठबंधन ने यह आरोप भी लगाया है कि कहीं ना कहीं ईवीएम की मशीनों में घोटाला किया गया है, क्योंकि पेपर वॉलेट जो जो बूथ थे उनमें कहीं ना कहीं जो है घोटाला हुआ है, ऐसा बयान उन्होंने दिया है। क्योंकि अभी तक लिखित में कई जगह पर भी जो है ऐसा बताया जा रहा है कि कई जगह जहां पर महागठबंधन के उम्मीदवार जीत चुके थे, लेकिन उसके बावजूद जो रुझान है वो शाम तक होते होते उन्हें जो है हरा दिया गया। तो कहीं ना कहीं जो है ईवीएम में घोटाले की बात को लेकर महागठबंधन अभी भी अपना रुख जो है बनाए हुए है और आने वाले समय में निर्वाचन आयोग यानी चुनाव आयोग जो है वो इसके ऊपर फैसला लेगा कि फाइनली क्या है इसमें और लिखित में अपना बयान जारी कर सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपकी राय क्या है, आपको क्या लगता है कि इस बार बिहार में मुख्यमंत्री कौन बनेगा, nitish kumar या महागठबंधन की सरकार की तरफ से jitan ram manjhi या tejswi yadav? अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक के साथ साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा फेसबुक पर, व्हाट्सएप पे अपने सभी दोस्तों के साथ। धन्यवाद दोस्तों।